Hello everyone, welcome to the channel the ZORAWAR CLASSES. आप सभी का स्वागत है आज की हमारी मैथ्स क्लास में। बेटा ये आपकी फिफ्थ क्लास रहने वाली है आपके प्रयास बैच की। As you already know, from first of September we have started a Prayas for KVS PRT students, जिसमें हर रात नौ बजे आपको एक सेशन दिया जाता है, जिसमें जो क्लासेस रहती हैं वो आपकी as per KVS PRT syllabus होती हैं, जिसमें अभी तक EVS, psychology, computer reasoning की क्लासेस हम ले चुके हैं इस हफ्ते, और आपकी फिफ्थ क्लास आज मैथ्स की रहने वाली है। मैथ्स का टॉपिक जो रहेगा बेटा वो सिंपल इंटरेस्ट रहेगा। ये मेरी फर्स्ट क्लास है आपके साथ मैथ्स की, तो मैंने एक ऐसा टॉपिक रखने की कोशिश की है जो एग्जाम ओरिएंटेड हो, जहां पे फ्रिक्वेंटली एग्जाम्स में उस टॉपिक से क्वेश्चंस आते हों, पूछे जाते हों। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स आज का अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मेरे को दो बातें आपसे करनी है, वेरी इंपॉर्टेंट। जब भी हम मैथ्स करते हैं तो बेटा हमारी दो चीजें अगर क्लियर है ना तो आपको मैथ्स में कोई समस्या ही नहीं होने वाली है। The very first thing is your basic fundamentals of maths. Now what is basic fundamental of maths? मैं एक एग्जांपल से आपको समझाने की कोशिश करता हूं। I have equation two x plus five is equal to fifteen. Okay, now I need to know the value of x. मुझे एक्स की वैल्यू यहां पे निकालनी है। तो जिस बच्चे के फंडामेंटल्स क्लियर हैं उसे पता है कि जब मैं फाइव को यहां से यहां पे ले जाऊंगा इट विल बिकम माइनस। यहां तो प्लस का है लेकिन यहां पे ये माइनस का हो जाएगा, तो two x is equal to ten. उसके बाद जब मैं एक्स की वैल्यू निकालूंगा तो बच्चे को पता है कि यहां पे डिवाइड में जाएगा टेन के साथ, टू जो है वो डिवाइड में आएगा, तो ये कट के इट विल बिकम फाइव। तो एक्स की वैल्यू मेरे पास फाइव आ गई। बहुत ज्यादा हार्ड एंड फास्ट नहीं हुआ है कुछ, बट मेरे बेसिक्स क्लियर हैं, फंडामेंटल बेसिक्स ऑफ मैथ्स वो मेरे क्लियर हैं। एक तो ये चीज आपकी क्लियर होनी चाहिए। जितने भी फंडामेंटल्स आपको सिक्स, सेवेंथ और एट्थ क्लास में सिखाए जाते हैं, और अगर आपके नहीं है क्लियर तो बेटा एनसीईआरटी कर लो सिक्स, सेवेंथ, एट्थ की, आपके बेसिक्स क्लियर हो जाएंगे बिल्कुल। प्लस वर्ड प्रॉब्लम, अगर आपको ये दो चीजें आती हैं तो मैथ्स आपके लिए, कॉम्पिटिटिव मैथ्स जो आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगी। Now what is word problem, you can see on your screen. एक क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है। अब आपको प्रॉब्लम ये हो रही है कि आप इस क्वेश्चन को इक्वेशन में चेंज नहीं कर पा रहे हैं। सो बच्चे जब तक आप इक्वेशन में चेंज नहीं करेंगे वर्ड प्रॉब्लम को, आप सॉल्यूशन तक कैसे आएंगे? किसी भी वर्ड प्रॉब्लम की एक इक्वेशन बनती है और उस इक्वेशन से आपका सॉल्यूशन निकलता है। तो दो चीजें, basic fundamentals plus word problem, अगर ये दो चीजें आपने करनी सीख ली तो बेटा आपकी कंपटीशन, जो आपकी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो उसको कोई नहीं रोक सकता है। तो चलिए फ्रेंड्स आज का अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन लेते हैं। आठ हजार दो सौ पचास रुपए की एक धनराशि पांच वर्षों में दो हजार सात सौ पिचहत्तर रुपए का साधारण ब्याज प्रदान करती है।
ब्याज की वार्षिक दर क्या होगी? रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछ लिया है। A sum of rupees 8,250 gives simple interest of rupees two thousand seven hundred, uh, 2475 in 5 years. What will be the rate of interest per annum? देखिए एसआई का फॉर्मूला आप सबको पता होगा, it is PRT upon 100, where P is principal, जिसको आप मूलधन भी कहते हैं हिंदी में, R is your rate, जिसे आप हिंदी में दर बोलते हैं, and T is your time, समय, सिंपल। ओके, तो इसको आप सिंपल फॉलो, इसको डाल दो इसमें। वो कहता है कि आपको इंटरेस्ट कितना मिल रहा है, 2475 रुपए। मूल कितना है, 8250 रुपए, ये रहा यहां पे। उसके बाद दर कितनी है, रेट कितनी है, वो तो बेटा निकालनी है हमें, तो आर को ऐसे ही रहने देते क्योंकि निकालनी है ना। What will be the rate of interest. और उसके बाद समय कितना दिया हुआ है, 5 इयर्स, तो 5 अपॉन 100 निकाल दो उसको, सिंपल कर लो सोल्व, कुछ नहीं करना है। इक्वेशन बन गई हमारी। वर्ड प्रॉब्लम से क्या हुआ, हमारी इक्वेशन बन गई ना वर्ड प्रॉब्लम से, तो निकाल दो बेटा, ये 0 से 0 काट दो। अभी 0 से 0 कैसे काटी मैंने बेटा, बेसिक फंडामेंटल्स। यही मैं कहता हूं कि अगर आपके ये क्लियर है तो फिर आपको कोई नहीं रोक सकता है मैथ्स की तैयारी करने से। ये 5 से 10 गया, यहां 2 आ गया, सिंपल। अब ये 825 को अगर मैं 2475 से काटूं तो 3 पे कटेगा। तो हमारी इक्वेशन क्या बनी अभी तक, 3 is equal to R upon 2। अब आर निकालना है तो ये 2 जो है 3 में जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, आर की वैल्यू आपकी 6 आ जाएगी, यानी कि 6% रेट ऑफ इंटरेस्ट आ गया है जी इसका। So option number C is the right answer. <clears throat> समझ आया? नहीं समझ आया तो रिवाइंड करके देख लेना। वेरी सिंपल, सिंपल फॉलो करना है। What is S I? S I is P into R into T upon 100, that's it. यही डाला मैंने, इससे ज्यादा यहां पे कुछ नहीं डाला। क्वेश्चन नंबर 2, 32,000 रुपए पर 10 फरवरी 2019 से 24 अप्रैल 2019 की अवधि के लिए प्रतिवर्ष 8.5% पर साधारण ब्याज क्या होगा? What is the simple interest on rupees 32,000 at 8.5 per annum for period from 10th February 2019 to 24 April 2019? यहां पे सिंपल इंटरेस्ट पूछा है। What will be the simple interest? आपको पता है ऐसा ही क्या होता है, P into R into T upon 100। तो हम सारी चीजें निकाल लेते हैं। यहाँ पे हमारे पास P कितना दिया हुआ है, 32,000, ये रहा। <clears throat> रेट कितना दिया हुआ है, 8.5। टाइम कितना दिया हुआ है बेटा, टाइम दे दिया इन्होंने 10 फरवरी 2019 से और 24 फरवरी 2019 तक। तो पहले हम टाइम ही निकाल लेते हैं। यहाँ पे देखिए फरवरी में कितने दिन हो गए, 18, क्योंकि लीप ईयर तो है नहीं, 2019 अगर 2020 होता तो 19 आ जाते, 29 दिन होते, अब 28 दिन होंगे क्योंकि लीप ईयर नहीं है, ये भी ध्यान रखना है। 18 प्लस 31 मार्च में हो गए और 24 दिन अप्रैल के हो गए, डिवाइडेड बाय 365, तो ये हो जाएगा बेटा आपका 73 डिवाइडेड बाय 365, और जब इसको मैं डिवाइड करूंगा तो इट विल कम 1/5। तो हमारे पास जो ईयर आ गया, मतलब टाइम आ गया, इट इज 1/5। तीनों चीजें मिल गई, निकाल दो सिंपल इंटरेस्ट। क्या पंगे हैं, कोई पंगे नहीं है, अब तो हो जाएगा आराम से। देखो मैं यहां पे मिटाता हूं और निकाल देते हैं। अब हमारे पास तीनों चीजें आ गई ना भाई। आपका फॉर्मूला क्या बोल रहा है, PRT अपॉन 100, सिंपल इंटरेस्ट निकालना है, prt, अ, प्रिंसिपल कितना है, मूल कितना है, 32,000, 32,000 यहां लिखा, रेट कितना है 8.5 यहां लिखा, टाइम कितना है 1/5 divided by 100, simple, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। 5 को आप इससे काट दो, ये 1.7 हो जाएगा यहाँ पे, तो निकाल लो भैया 32,000 मल्टीप्लाई 1.7 अपॉन में 100, ये दो जीरो से दो जीरो गई। अब कर लो डिवाइड, जब आप डिवाइड करेंगे so you will get your answer, simple है। अब इन, ये तो यहां से डिवाइड कर दिया ना आप, दो जीरो से दो जीरो गई, तो अब 320 को आपको 17 से मल्टीप्लाई करना है, कर लो जी 17 से मल्टीप्लाई, आपका आंसर आ जाएगा। सत्रह दूनी चौदह, सात दूनी चौदह, चौदह का एक यहाँ पे गया, इक्कीस, बाईस, और ये 32 का ऐसे ही आ जाएगा। So 544, that's mean option number C is the right answer, 544, ये आ गया जी आंसर। कोई दिक्कत? हमने किया क्या यहाँ पे, हमने यहाँ पे सिंपल एसआई का फॉर्मूला फॉलो किया है। लेकिन अगर ये क्वेश्चन बच्चा देख ले और वो ये देख ले कि टाइम पीरियड कैसा दे दिया, हाय अल्लाह, हे भगवान, अब मैं क्या करूं, तो बेटा वहीं पे क्वेश्चन खराब हो जाएगा। आप निकाल लो ना, पी आपके पास है, आर आपके पास है, टी तो निकालना है, तो टी निकाल लिया हमने बड़े अच्छे तरीके से, टी आ गया हमारा, सिंपल। ओके जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 3। किसी धनराशि पर 5 वर्ष का साधारण ब्याज उस राशि का 2.5 यानी कि 2.5 गुना है, साधारण ब्याज की दर क्या होगी? Simple interest on a sum of money for 5 years is 2.5 times of the principal. The rate of simple interest is, फिर मैं कह रहा हूं एसआई का फॉर्मूला लिख लिया करो सबसे पहले, दिमाग में आ जाना चाहिए prt अपॉन 100। अब वो ये कह रहा है भाई कि जो एसआई, जो सिंपल इंटरेस्ट है, वो प्रिंसिपल का कितना आ रहा है 5 साल में, 2/5। तो मैं यहां पे, जो प्रिंसिपल है उसको, क्योंकि हमारे पास प्रिंसिपल की अमाउंट तो है नहीं, तो उसको बेटा एक्स मान लेता हूं। यहां पे जो प्रिंसिपल है ना उसको एक्स मान लेते हैं। ओके, सो यहां पे ये कितना हो जाएगा 2/5 इंटू एक्स, क्योंकि सिंपल इंटरेस्ट कितना आ रहा है प्रिंसिपल का 2/5 टाइम्स, 2/5 आ रहा है प्रिंसिपल का, तो ये सिंपल इंटरेस्ट लिख दिया मैंने।
प्रिंसिपल कितना माना था, मूल कितना माना था, एक्स माना था। आर है हमारे पास, नहीं है, वो तो निकालना है हमें, ठीक है, तो आर यहां लिखते हैं। टाइम कितना है, पांच साल, डिवाइडेड बाय सौ, फिर बन गई इक्वेशन। अब ये इक्वेशन बन गई बेटा, इस इक्वेशन को सोल्व करना है। वर्ड प्रॉब्लम से इक्वेशन तक आगे, एक हमारा जो है स्टेप हो गया कंप्लीट। अब इस इक्वेशन सोल्व करके आंसर निकाल लेंगे हम। तो ये हो गया आपका बेटा two x upon five is equal to x into R into five upon hundred. तो ये एक्स से एक्स कट गया, कट जाएगा जी, पता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, ठीक है। तो ये 200, ये जो 100 है ये यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा और ये जो 5 है यहाँ पे आएगा। सो 200 is equal to twenty five R, तो R will be 200 upon twenty five. तो जब आप इसे काटेंगे सो आर आपकी 8% आ जाएगी। कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत जी? कुछ नहीं है। आपने वर्ड प्रॉब्लम पढ़ी, वर्ड प्रॉब्लम को समझा, उससे एक इक्वेशन बनाई और उस इक्वेशन को आपने सॉल्व कर दिया। इससे ज्यादा कुछ नहीं किया आपने। और एक फॉर्मूले को, सिंपल इंटरेस्ट के फॉर्मूले को फॉलो कर रहे हो तीनों क्वेश्चन से, PRT upon hundred, that's it. अगर समझ नहीं आया बेटा पीछे जाके देख लेना, समझ आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, एक राशि पर छह वर्ष के लिए साधारण ब्याज उनतीस हजार दो सौ पचास रुपए है। पहले दो वर्षों के लिए बज, ब्याज, जो ब्याज दर है वो सात प्रतिशत है और अगले चार वर्षों के लिए जो ब्याज दर है वो सोलह प्रतिशत। राशि अमाउंट पता करनी है जी। The simple interest on a sum for six years is rupees twenty nine thousand two hundred fifty. The rate of interest for the first two years is seven percent and the rate and the next four years it is sixteen percent. Principal पता करना है, सम पता करना है, ओके। तो बेटा सबसे पहले तो मैं यहां पे निकाल लेता हूं फर्स्ट टू इयर्स की। फर्स्ट टू इयर्स का जो हमारा सिंपल इंटरेस्ट बनेगा वो क्या बनेगा आपका, वो बनेगा बेटा PRT अपॉन हंड्रेड, ओके। तो यहां पे पी तो हमें पता ही नहीं है, वो तो निकालना है, तो पी को मैं पी रख लेता हूं, प्रिंसिपल ही मान लेता हूं सिंपल, ठीक है। रेट कितना है, रेट है यहां पे सेवन परसेंट, कितने साल के लिए, दो साल के लिए, अपॉन हंड्रेड। तो कितना आ गया मेरा fourteen P upon hundred, okay. ये फर्स्ट टू इयर्स के लिए। अब नेक्स्ट फोर इयर्स का निकाल लेते हैं यहाँ पे, नेक्स्ट फोर इयर्स, अगले चार सालों के लिए जो है, सो वही simple PRT upon hundred follow होगा। तो यहाँ पे पी हो गया, बस रेट कितना है सोलह परसेंट, सोलह लिख दिया, समय कितना है, ईयर्स कितने हैं, फोर है, फोर लिख दिए, अपॉन हंड्रेड। तो ये मेरा मल्टीप्लाई करके आ जाएगा चौसठ पी अपॉन हंड्रेड। पी को आप एक्स पी मान सकते हो, पी को पी भी ले सकते हो, that is up to you. तो अब क्या करना है कि चौदह पी अपॉन हंड्रेड प्लस चौसठ P upon hundred is equal to क्या होगा, उनतीस हजार दो सौ पचास। यही तो बोला है इन्होंने।
तो दो इक्वेशन से हमने एक इक्वेशन बना ली, हमने फर्स्ट टू इयर्स का निकाल लिया जो आपका फोर्टीन पी अपॉन हंड्रेड आया, नेक्स्ट फोर इयर्स का निकाल लिया जो आपका sixty four P upon hundred आया, और उसके बाद सिंपल आपका जो इंटरेस्ट था वो लिख दिया। तो भैया अस्सी पी बटे सौ इज इक्वल टू उनतीस हजार दो सौ पचास। पी की वैल्यू निकल जाएगी कि नहीं निकल जाएगी? सिंपल पी की वैल्यू आप निकाल सकते हैं। यहाँ पे एक जीरो से एक जीरो गई, काटना चाहते हैं यहाँ चार आ जाएगा, ये पांच आ जाएगा, ये पांच जहाँ पे यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये यहाँ पे जो चार है आपका ये आ जाएगा। जब आप सोल्व करेंगे so it will come thirty seven thousand five hundred. तो पी की वैल्यू जो है आपकी प्रिंसिपल जो है option number B thirty seven thousand five hundred आ जाएगा। अब ये मत कहना सर ये काट पीट के भी कि जो कर रहे हो आप ये कैसे कर रहे हो, मैं फिर कह रहा हूं ये चीज बेसिक फंडामेंटल्स हैं। अगर कंपटीशन की तैयारी करनी है तो ये सारी चीजें आपको पहले से आनी चाहिए। यहां पे मैं आपको सिंपल इंटरेस्ट समझा सकता हूं बेटा, यहां पे मैं आपको बेसिक्स नहीं समझा सकता, क्योंकि बेसिक्स तो आप सिक्स सेवन एट में पढ़ के आएंगे। ट्वेल्थ के बाद कंपटीशन की तैयारी जब करते हैं तब आप बेसिक नहीं करेंगे। ये मैं बहुत प्रैक्टिकल कह रहा हूं। तो उन बच्चों को जिनकी मैथ्स बिल्कुल जीरो है, शायद जो ये मैं काट पीट रहा हूं उनमें प्रॉब्लम आ रही हो, लेकिन आज भी जाके देख लेना, अभिनय मैथ्स हो गए आपके, गन प्रताप सिंह हो गए, जो एसएससी की तैयारी कराते हैं, वो तो इस तरीके से इक्वेशंस को काटते हैं कि मेरे मैं जब कर, देखता था उनकी वीडियोस तो मैं चकरा जाता था कि ये कहां से क्या काट दिया, कहां से पॉइंट हटा दिया, क्या लगा दिया। So option number B is the right answer, simple, ठीक है ना। कुछ नहीं किया इस क्वेश्चन में आपने, पहले दो साल का निकाल लिया, फिर चार साल का निकाल लिया, और आपको पता है कि ये दोनों पहले दो साल का और अगले चार साल का ये मिलके क्या है आपका सिंपल इंटरेस्ट twenty nine thousand two hundred fifty rupees. उसमें आपने डाल दिया, पी की वैल्यू आपने वहां से निकाल ली थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। कोई दिक्कत जी? इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। बेटा यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव मैं आपको आपका होमवर्क क्वेश्चन देना चाहूंगा, ठीक है। मैंने जैसे बताया था कि एक क्वेश्चन मैं आप लोगों को आदल, आदत डालना चाहता हूं कि एज अ होमवर्क क्वेश्चन आप लोग करें कि जितना आप समझ रहे हैं उससे आप कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। तो उससे जूझिए थोड़ा सा। ये क्वेश्चन जो है मैं मॉडरेट क्वेश्चन रखता हूं हमेशा, और अगर आपको इसका सॉल्यूशन नहीं मिलता है तो बेटा आप यूट्यूब कर सकते हैं, डिफरेंट सोर्सेज हैं आपके पास, बुक्स होंगी आपके पास, जो हमने समझा है S I is equal to P R T upon hundred वो आप देख सकते हैं। बाकी इसका सॉल्यूशन जब भी कभी हमारी अगले हफ्ते नेक्स्ट क्लास होगी मैथ्स की, मैं उसमें दे दिया करूंगा, ठीक है। तो fifth class is your, fifth question is your homework question. आप देख सकते हैं, स्टॉप करके इस क्वेश्चन को सोल्व करके नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे आंसर बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, एक समान धनराशि को चौदह प्रतिशत प्रतिवर्ष और ग्यारह प्रतिशत प्रतिवर्ष साधारण ब्याज देने वाली दो अलग अलग योजनाओं में निवेश किया जाता है। यदि दो वर्षों के बाद कुल ब्याज दो हजार सात सौ चौबीस रुपए आता है तो प्रत्येक योजना में निवेश की गई धनराशि ज्ञात कीजिए। सेम है, दोनों में सेम है, ओके, और दोनों का टोटल कितना आ रहा है सिंपल इंटरेस्ट हमारे पास, साधारण ब्याज दो हजार सात सौ चौबीस रुपए। एक को हम चौदह परसेंट के उस पे कर रहे हैं, एक को हम ग्यारह परसेंट के उस पे कर रहे हैं, और हमसे पूछा है कि दो साल के बाद जो सिंपल इंटरेस्ट आया है वो दो हजार सात सौ चौबीस आया है, तो बेटा प्रिंसिपल वो धनराशि क्या है वो बतानी है। ओके, तो सिंपल है भाई, अलग अलग इक्वेशन बना लेते हैं, एक चौदह परसेंट पे ग्यारह परसेंट पे क्वेश्चन सेम हमने किया था अभी, फिर से कर लेते हैं, उसी टाइप का क्वेश्चन है। तो बेटा पहले वाले का बनाते हैं, पहले इस चौदह परसेंट वाले का। <clears throat> तो एस आई क्या होगा इसका, इसका प्रिंसिपल तो फिर से नहीं पता हमें, तो एक्स मान लेते हैं प्रिंसिपल को, इंटू आर की इंटरेस्ट कितना है, आर कितना है चौदह, और टाइम कितना दिया हुआ है दो, ये तो सेम ही है, अपॉन हंड्रेड। तो ये हो गया आपका अट्ठाईस एक्स बटे सौ। दूसरे वाले का निकाल लेते हैं सिंपल इंटरेस्ट, एक्स इंटू ग्यारह, उसका भी दो साल है, अपॉन हंड्रेड, क्योंकि यहाँ पे ग्यारह है तो ये ग्यारह आ गया, इसका भी ये दो साल ही है, दोनों सेम दो साल के लिए किया था, दो आ गया, तो ये आ गया बेटा बाईस बटे सौ। तो हमारे पास अब एक इक्वेशन बनती हुई दिख रही है क्या? बिल्कुल दिख रही है। इक्वेशन क्या होगी, अट्ठाईस एक्स बटे सौ जमा बाईस एक्स बटे सौ इज इक्वल टू सत्ताईस सौ चौबीस रुपए। बात क्लियर हुई कि नहीं हुई? हमने दोनों को जोड़ लिया क्योंकि वो दोनों पे कह रहा है ना कि दोनों पे मिलाकर जो हमें साधारण ब्याज प्राप्त हो रहा है वो बेटा सत्ताईस सौ चौबीस रुपए है। तो हमने दोनों की इक्वेशंस बना ली अलग अलग, और दोनों को जब जोड़ा तो हमारे पास क्या आएगा, हमारे पास आएगा, यहां पे मैं लिख देता हूं, मेरे को जगह भी नहीं मिल रही है, जस्ट अ मिनट, मैं ये वाला मिटा देता हूं। तो हमारे पास आएगा फिफ्टी एक्स बटे सौ इज इक्वल टू सत्ताईस सौ चौबीस रुपए। यहां पे एक्स की वैल्यू निकल जाएगी, सिंपली निकल जाएगी। पचास से ये दो पे काटा और दो की ये मल्टीप्लाई करी आपने सत्ताईस सौ चौबीस में, सो यू विल गेट चौवन अड़तालीस। तो एक्स की वैल्यू आ गई चौवन अड़तालीस, option B is the right answer. कोई दिक्कत इस क्वेश्चन में, बहुत इजी क्वेश्चन था, मैं कह रहा हूं बहुत इजी क्वेश्चन था अगर ध्यान से देखा हो आपने। दो इक्वेशन बना ली हमने, पहले वाले चौदह परसेंट से हमारा अट्ठाईस एक्स आ गया, अट्ठाईस एक्स बटा सौ, ग्यारह परसेंट से हमारा बाईस एक्स बटा सौ आ गया। इन दोनों का सम, इन दोनों के जोड़ से ही तो हमें ये मिल रहा था सत्ताईस सौ चौबीस सिंपल इंटरेस्ट, तो इज इक्वल टू हमने सत्ताईस सौ चौबीस में डाल दिया, एक्स की वैल्यू निकल आई हमें, एक्स की वैल्यू हमारी चौवन सौ अड़तालीस आ गई, यानी कि option number B is right answer. Question number next, very easy peasy question. Question number next is रोहन ने मोहित से तीन परसेंट प्रतिवर्ष दर से साधारण ब्याज पर छह हजार रुपए उधार लिए। उसने दो सौ चालीस रुपए ब्याज के रूप में दिए, तो वह कर्ज कब चुकाएगा? टाइम पूछ लिया है यहां पे, कितना टाइम लगा उसको अपना जो डेब्ट था, उसका जो कर्ज था उसे चुकाने में। Rohan borrow six thousand from Rohit at three percent per annum on a simple interest, he pays two forty as interest. यानी कि जो उसने टोटल अमाउंट दी होगी वो छह हजार दो सौ चालीस रुपए हो गई। मैं तो प्लस करके बता रहा हूं, छह हजार उसने बोरो किए थे, उसमें दो सौ चालीस रुपए वो क्या दे रहा है, सिंपल इंटरेस्ट दे रहा है, तो टोटल कितने दे रहा है छह हजार दो सौ चालीस। मैं एक सिंपल से समझाने वाली बात कर रहा हूं, तो कितने टाइम में लौटाए ये बताना है। सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या होता है, P R T upon hundred. लगा दो सारी चीजें। इंटरेस्ट कितना दिया दो सौ चालीस is equal to principal कितना था छह हजार, लिखो यहां पे छह हजार, आर कितना है तीन परसेंट, निकालना क्या है टाइम अपॉन सौ, आ गया। यहां पे दो जीरो से दो जीरो काटो, ओके जी। ये जो साठ है इस साठ को यहां पे लेके जाओ, ये इससे ये काटो, ये तीन भी आ जाएगा, साठ को कहां तीन को कहां भूल गए, तीन भी आएगा, तो ये हो गया आपका चौबीस बटे अट्ठारह, दैट्स मीन चार बटे तीन। अब चार बटे तीन आ गया आपका ईयरली, यहां पे मंथ्स दिए हुए हैं आप देखेंगे तो, ठीक है। तो चार बटे तीन को अगर मेरे को मंथ्स में करना है तो मैं बारह से मल्टीप्लाई करूंगा, तो ये कट गया चार पे, चार दुनी चार चौका सोलह, यानी कि option number C is the right answer. कोई दिक्कत इसमें? फिर से समझ लो, फिर से समझ लो, सिर्फ टाइम निकालना था। एसआई हमारे पास दो सौ चालीस है, प्रिंसिपल हमारे पास छह हजार है, रेट हमारे पास तीन परसेंट है, टाइम ही तो निकालना है, यही तो सिंपल इंटरेस्ट बोलता है। दो जीरो से दो जीरो काटो, सिंपल है, एक जीरो से ये जीरो काटो, छह तिया कितना हुआ अट्ठारह, तो बेटा कितना आया आपका टाइम, आपका टाइम सिंपल चौबीस बटे अट्ठारह आ गया, तो ये हो गया चार बटे तीन, लेकिन ये ईयर में आया, यहां पे मंथ्स में दिए हुए हैं आपसे, तो मंथ्स जब ईयर को आप मंथ में चेंज करोगे तो बारह से ही तो मल्टीप्लाई करोगे, बारह से मल्टीप्लाई करोगे तो तीन से बारह गया चार, चार चौका सोलह, sixteen months. Option number C is the right answer. Easy peasy question. Question number eight, again a very easy question, very again very easy I would say. कोई मतलब एक बार क्वेश्चन को समझो, इसे देखो और समझने की कोशिश करो। अगर आप इसमें ज्यादा कोशिश करोगे अंदर जाने की तो फंस जाओगे। बहुत इजी सा सोचना है। प्रतिवर्ष किस दर पर साढ़े बारह वर्षों में साधारण ब्याज पर कोई धनराशि तिगुनी हो जाएगी? At what rate per annum with simple interest with any money, any amount, सौ रुपए, पांच सौ रुपए, हजार रुपए, कुछ भी, will become thrice, तीन गुनी हो जाएगी साढ़े बारह सालों में। तो निकालना क्या है यहाँ पे, रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालना। अब यहां पे मैं ना एक बेसिक चीज समझाना चाहता हूं। सौ रुपए तीन सौ हो गए, बात समझने की कोशिश करना, मैं यहां क्या कह रहा हूं, सौ रुपए तीन सौ हो गए, तीन गुने हो गए। जब मैं सौ की तीन में मल्टीप्लाई करूंगा तभी तीन सौ आएंगे ना, ठीक है। सौ रुपए तीन सौ हो गए, तो सौ रुपए तो मेरा प्रिंसिपल हो गया, यानी कि मेरा मूल हो गया, और दो सौ रुपए, दो सौ रुपए प्लस हुए ना इसमें, तो दो सौ रुपए क्या हुए, वो मेरा सिंपल इंटरेस्ट हो गया। बात समझ आ रही है कि नहीं आ रही है? जब मैं सिनेरियो की बात कर रहा हूं, क्वेश्चन नंबर एट की बात कर रहा हूं कि वो साढ़े बारह साल में इतने हो गए, तो इंटरेस्ट मेरा कितना आ गया, दो सौ रुपए इंटरेस्ट आ गया, और मेरा प्रिंसिपल कितना था, सौ। तो जब ऐसा कोई क्वेश्चन आता है तो हमेशा ध्यान रखो कि अगर मैंने प्रिंसिपल एक्स लिया है तो मेरा सिंपल इंटरेस्ट जो है वो क्या होगा, वो टू एक्स होगा, यानी कि वो प्रिंसिपल का डबल होगा। बात समझ आई कि नहीं? फिर से बता देता हूं, सौ रुपए हैं मेरे पास, वो तीन सौ हो गए, तीन गुना हो गए जो इस क्वेश्चन में बताया गया है, तो प्रिंसिपल कितना हुआ मेरा, सौ, लेकिन मैंने सिंपल इंटरेस्ट कितना कमाया, ब्याज कितना कमाया, दो सौ कमाया, जब तो तीन सौ हुआ। तो ध्यान रखना है, ये डबल हो गया ना इसका प्रिंसिपल का सिंपल इंटरेस्ट। तो अगर प्रिंसिपल एक्स है तो सिंपल इंटरेस्ट टू एक्स है, सिंपल सा याद रखो। कर लेते हैं क्वेश्चन फिर फटाफट। भाई हम यहां पे भी यही मान रहे हैं कि जो प्रिंसिपल है, फॉर्मूला क्या होता है, simple interest is equal to P R T upon hundred. तो प्रिंसिपल हमने क्या माना, एक्स माना, आर हमारे पास नहीं है, वो तो निकालना है। समय कितना है हमारे पास, साढ़े बारह साल अपॉन हंड्रेड। तो जब प्रिंसिपल मेरा एक्स है तो एस आई क्या होगा, जब तिगुना हो गया टू एक्स होगा ना। कोई दिक्कत इस चीज में, इसको समझने में? ये एक्स से एक्स कट जाएगा, इसमें कोई दिक्कत किसी को नहीं होनी चाहिए। ये यहां से यहां गया तो आर इज इक्वल टू दो सौ बटा बारह पॉइंट पांच, और जब आप इसको काटेंगे it will come sixteen percent. That's mean option B is the right answer. Okay जी, कोई प्रॉब्लम किसी को? ये कैसे आया आर दो सौ बटे बारह पॉइंट पांच, ये इक्वेशन से आया, इक्वेशन सोल्व की जब हमने, इक्वेशन कैसे बनी समझ आ गया आपको? जब थ्राइस की बात जब होगी ध्यान रखना है, अगर प्रिंसिपल एक्स है तो सिंपल इंटरेस्ट टू एक्स हो जाएगा ऑटोमेटिकली, तो इसी से आपका क्वेश्चन निकल आएगा बस। S I is equal to P R T upon hundred में डाल दो, आपका question solve. Option number B sixteen will be the right answer. Question number nine, एक राशि साधारण ब्याज की समान दर पर तीन वर्ष में पैंतालीस सौ रुपए और आठ वर्ष में दस हजार रुपए हो जाती है। मूलधन प्रिंसिपल बताना है फिर से कि प्रिंसिपल क्या होगा। अ सम ऑफ मनी, एक धनराशि जो है वो तीन साल में पैंतालीस सौ और आठ साल में दस हजार होती है। सिंपल इंटरेस्ट, एक रे, सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट में, तो आपको सिंपल सा प्रिंसिपल बताना है। मैं क्या कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं यहां पे इस आठ साल से तीन साल माइनस करो, यानी कि पांच साल में कितना इंटरेस्ट कमाया जा रहा है, पचपन सौ कमाया जा रहा है। कैसे? मैंने दस हजार से माइनस कर दिया पैंतालीस सौ, कितना आया? पचपन सौ आया। मैंने आठ से तीन माइनस कर दिया, तो पांच साल में कितना कमाया जा रहा है भाई लोग? बहुत इजी ऐसे तरीके बता रहा हूं जो आपके दिमाग में सेट हो जाएंगे, जो आप डेली टू डेली लाइफ में करते हो। पचपन सौ कमाया जा रहा है इंटरेस्ट किसी एक सम, एक मूल पे, एक प्रिंसिपल पे, एक साल में कितना कमाया जाएगा? ग्यारह सौ। हाँ कि ना? एक साल में कितना कमाया जाएगा? ग्यारह सौ। तो निकाल दो बेटा उस ग्यारह सौ को, अब आप सिंपली इस पैंतालीस सौ वाली इक्वेशन में डाल दो, आपका आंसर आ जाएगा। ओके, बहुत सिंपल है, ठीक है ना, बिल्कुल, मतलब इतना इजी है कि वो पैंतालीस सौ हो गई है। इसमें प्रिंसिपल भी तो है इस पैंतालीस सौ में। एक साल का कितना आया? ग्यारह सौ आया। तो तीन साल का इस वाली इक्वेशन में डालेंगे हम, पहली वाली में तीन साल का कितना हो जाएगा? तैंतीस सौ हो जाएगा। तो इस तैंतीस सौ को इस पैंतालीस सौ में से माइनस कर दो, पैंतालीस सौ माइनस तैंतीस सौ, तो आपका जो प्रिंसिपल आ गया बारह सौ रुपये। Option number A is the right answer. मैं फिर से बता दूं क्वेश्चन में क्या पूछा था, a sum of money amount to be rupees forty five hundred in three years और ten thousand in eight years at the same rate of interest. जो इंटरेस्ट रेट है वो सेम है वहां पे, वो चेंज नहीं हुआ है, तो वो प्रिंसिपल क्या है वो आपको बताना था, सिंपल सा। तो हमने क्या किया, इन दोनों का डिफरेंस ले लिया, यानी कि पांच साल में पचपन सौ जो है वो कमा रहे हैं सिंपल इंटरेस्ट से, सिंपल सी बात है। उस पे एक साल में आपका कितना हुआ, ग्यारह सौ हुआ। इस वाली इक्वेशन में अगर हम उसे डाल देंगे तो तीन साल, यहाँ पे थ्री इयर्स है ना, तो तीन साल में कितना हो जाएगा, तैंतीस सौ हो जाएगा। तो इस तैंतीस सौ क्या हो गया, ये तैंतीस सौ तो सिंपल इंटरेस्ट आ गया आपका, क्योंकि एक साल का ग्यारह सौ आ रहा था हमारा, तो तैंतीस सौ कितना आ गया तीन साल का, तो कर लो पैंतालीस सौ में से माइनस, बारह सौ आंसर आ जाएगा आपका। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन पे आते हैं फटाफट। क्वेश्चन नंबर टेन, एक निश्चित राशि साधारण ब्याज की प्रतिवर्ष की निश्चित दर प्रतिशत पर तीन वर्ष में सात हजार चार सौ चालीस रुपए और पांच वर्ष में आठ हजार चार सौ रुपए हो जाती है। मूलधन और ब्याज, वहां पे सिर्फ रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछा था पहले क्वेश्चन में, इस बार प्रिंसिपल भी पूछ लिया, कोई दिक्कत नहीं है, निकल जाएगा। सेम तरीके से निकालो, कोशिश करो, स्टॉप कर लो, क्योंकि मैं तो आपको फटाफट बता रहा हूं, वीडियो मैं कोशिश करता हूं इससे ज्यादा लंबी ना हो। स्टॉप करके ना आंसर निकालने की कोशिश करो बिल्कुल सेम तरीके से। डिफरेंस ले लो पहले तो तीन और पांच का, तीन साल का और पांच साल का डिफरेंस ले लो, कितना आएगा, एट थाउजेंड फोर हंड्रेड में से आप seven thousand four hundred forty rupees जो है वो माइनस कर दो, तो आपके कितने आए, नाइन सिक्सटी आ गए। नाइन सिक्सटी कितने सालों का आया, दो सालों का। एक साल का कितना होगा, चार सौ अस्सी, इतना आ गया। एक साल का कितना आ गया हमारा, चार सौ अस्सी आ गया। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब इसको फिर से तीन साल वाले में डाल दो, तीन साल वाले में डालोगे तो चार सौ अस्सी multiply three, it will come 1440 रुपीज। अब इस 1440 को तीन साल वाले यानी कि 7440 में से माइनस कर दो, तो आपका प्रिंसिपल कितना आ गया? प्रिंसिपल आ गया 6000। और जैसे ही 6000 प्रिंसिपल आया, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर आ गया, क्योंकि 6000 बाकी किसी में लिखा ही नहीं है। चलो मैं कह रहा हूं कि सारे ऑप्शन 6000 वाले होते तो आपको यह पता लग गया कि आपका प्रिंसिपल कितना है, कितना है जी, 6000। अब जब प्रिंसिपल आ गया है, टाइम आपको पता है, सिंपल इंटरेस्ट आपको पता है, तो निकाल दो भैया। सिंपल इंटरेस्ट कितना था एक साल का? 480। प्रिंसिपल कितना है? 6000। कितने टाइम के लिए है? तीन टाइम, तीन साल के लिए। कितने साल का निकाल रहे हो? एक साल का निकाल दो। ये दो जीरो से दो जीरो गई है ना, तो यहां पे क्या आएगा आपका रेट निकल आएगा सिंपल सा। सॉरी यहां पे आर आएगा ना, ठीक है। <coughs> ये एक जीरो से एक जीरो चली गई, ये छह यहां पे आ जाएगा, ये इससे कटेगा तो एट परसेंट आ गया, R is equal to eight percent, ठीक है। ये आर तो निकालना है ना हमें, ये मैंने तीन साल नहीं एक साल लेना है यहाँ पे, तो एक साल पे निकाल लो, क्योंकि एक साल में आपको पता है 480 सिंपल इंटरेस्ट था, तो उसको डाल के निकाल लोगे, 6000 आपका प्रिंसिपल हो गया और 8% आपका इंटरेस्ट आ गया। ये है जी आपके आज के top 10 questions of simple interest. मेरा फर्स्ट टाइम था मैथ्स पढ़ाने का। मैथ्स वैसे मुझे बहुत पसंद है, मुझे आती है, शायद आपको दिखी भी होगी, बट मैंने टीच कैसा किया है मैथ्स को मुझे बिल्कुल भी नहीं आइडिया है। सो प्लीज कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा कि आपको कैसा लगा मेरा मैथ्स पढ़ाना। अगर अच्छा लगा है तो इसको कंटिन्यू करेंगे, अगर अच्छा नहीं लगा है तो उसका कोई ऑल्टरनेट देखेंगे कि हम किस तरीके से इसको और अच्छा कर सकते हैं। बाकी कल आपकी जो क्लास होने वाली है वो ईवीएस की होगी रात 9 बजे, ठीक है। तो कल रात 9 बजे मिलते हैं ईवीएस की क्लास में। तब तक के लिए bye everyone, take care, God bless you and please feedback जरूर दीजिएगा। ये मेरा फर्स्ट टाइम था जब मैंने आपको मैथ्स पढ़ाई है। Bye bye.